मैं पंकच कुमार और सभी का पिस्टार्ट्स प्रीज में स्वागत करता हूं इस सेस्वा डिस्कस करने वाले जो अचिक आपके यह पेस एक्जाम आपके वहे हैं सो इसमें आपके जों कोशन आपके बैबाइसं आafaन के सब करेंगे और वह सब कुछछ करेंगे..., और इसके तुम आपके प्रॉब्लम को भी लेकी आपके इस करेंगे ठीक तो यह जो वहारा जो सेशंस आपका है UPSC ISS 2023 पेपर डिसकस्न और स्टार्सिट सेकेंड पेपर एपका इस स्टार्स का इंफ़रेंस बिस्ट आपके ठीक अगर बात कर सकते हैं जो यहाँ जैसा कि आप सभी का पता है यह आपका स्टार्सिक सेकेंड पेपर के आपको अब्जेक्टिव आपका होता है और अगर हम इसके अब्जेक्टिव की बात कर सकते हैं इसमें आपके टोडल आपके थ्री आपको होते हैं लिनियर मोडल स्टाइस का इन्फरेंस यह आफिशल सटाइस को यह पार्ट आपको होता है लिनियर मॉडल को तो हमनोगे स्ट वे में लेका मुस को कर लिए आपको इसको डिस्कस कर ली हैं से बात कर सकते हैं तो इस से आपके टोडल आपके इस बार आपके बने हुए थे तो और बागी कि जो आपके 15 वह आपके क्या थे ऑफिस्टाट सीक्स आपके थे इस तरीके से लंबर आपके डिस्ट्रिबूशन साथ का हुआ यूनिट वाइज प्रेस्ट आपके हुए तो अ टोटल आपके 3 units है, estimation theory, testing of hypothesis and SPRT sequential probability ratio आपका test आपका है, तो अगर हम यहां से estimation theory की बात करते हैं, तो as it इससे आपके 38 questions आपके बने हुए हैं and आपके testing of hypothesis से आपका total आपका 11 questions आपके बने हुए हैं इससे आपके 50 questions आपकी इस पूरे topics आपकी estimation theory, testing of hypothesis और SPRT सापके questions आपके बने हुए हैं और यही आपका ratio भी आपका रहता है, वैसे अगर generally आपका देखा जाए, तो यहां समखे सकता आपका linear model, stars care inference और आपका official star six way, तो इससे आपके number of questions आपका 15 to 20 और इसके बाद आपके 40 से इस बार का जो pattern आपका था, कि 15 questions आपके linear model से आपके थे, इसमें start second paper के inside, और आपके 15 questions आपके linear model से, 50 questions आपके start inference से, और इसके बाद आपका 15 questions आपके official start सेखे से हैं, तो यह हमारे आपके एक तरीकी साब के number of questions आपके कैसे, क्या आपके बने हैं, तो वैसे आपका start inference का, inside आपका देखा जाए, तो यह काफी आपका broad आपका है, यहां कह सकते comparison to another, जो आपके जो syllabus आपके linear model हो गया अच्छे, आप official start list से आपके, उसके comparison में इसका आपका syllabus आपका काफी broad है, तो इसलिए number of questions का आपके जो weight है, वो भी आपके जाद आपका है, तो यह तो आपका एक short way में आपका यह हो गया कि as it आपके कितने number आप questions आपके पूछे के हैं, अब इसी में से मैंने आपका कुछ questions का यहां पे collections लिया है, तो total मैंने आपके 5 questions का collections लिया है, जो इस बार कुछ नए pattern based आपके questions आपके बने हुए थे, इसके अलामा और भी सारे questions आपके बने हुए हैं, तो वो भी हमनों लेके one by one क्या करेंगे, आपके discuss करेंगे, ठीक, इसमें जो हमारा question number आपका जो first आपका है, यह एक new approach based आपके questions इस बार आपका लेका आपके design किया गया है, और इस questions में आपसे कहा क्या जा रहा है, The radius of circle is measured with an year of measurement, which is normal distribution 0 to sigma square, let x1, x2 and xn be an n measurement of the radius, let x bar summation i from 1 to x i upon n be the sample mean and s square is the with the sample variance, what is the unbiased estimate of the area of the circuit? अब यह question थोड़ा सापका confusion, confusing based आपके आपका design किया गया है, बट यह है कि अगर हम इसको mind को concentrate करके आपका solve करते हैं, तो यह question सापके EGB में आपका हो जाएंगे, main यहाँ पर बस आपको समझना कि आपको यह, यहाँ जो बोला जा रहा है कि the radius of the circle measured with an error of measurement, which is normal distribution, mean 0 and variance आपका sigma, तो अब यहाँ से अगर हम radius of the circle, अगर इसमें हमको small x i से लेके चल ले हैं, generally यहाँ पर बोलागा है कि n measurement of the radius आपका जो दिया गया है, तो यह x i based आपके drone based आपके यहाँ से हम कह सकते हैं, यह edit आपके कि आपका normal distributions को follow कर 0 and sigma square आपका देंगे, तो अगर हम circle का area अगर निक इसके आपके unbiased होगा, तो वैसे unbiasedness के अगर हम प्रॉपरिटी हम लोग चेक करते हैं, तो generally कि इसके लिए आपको यह parameter based हम लोग लेके चलते हैं, तो इसमें ऐसा कोई parameter कर तो mention आपका किया नहीं गया है, बस यहीं पर इसमें आपका confusion based आपका यह है, सो अब इसमें लोग करेंगे क्या, हमें बस यह check करना है कि इसमें से हमारे जो options a, b, c, d आपके दिये गएं, इसमें से किसका expectations निकालें, और साथ में इसका जो हमारा जो दिया edit इन दोनों का expectations आपस में equal आपको हो जाए, यहां सम बस इस conditions को लेके क्या कर सकते हैं, चल सकते अगर हम इस पर expectations operate करें तो यह हमारा πाई और यह हमारा क्या आपका यह sigma square अब हमको πाई sigma square के क्या होगा आपका यह, इसके लिए हमको unbiasedness conditions आपको check करना, तो फिलाल each and every xi हमारा क्या आपका normal distributions को follow करा, mean zero and variance आपका sigma square आपका देगे, अब इसमें से देखें किसका expectations करने पर ह इसके आपके equal आपका आजाए तो generally options आपको जो भी आपका जो होगा अगर हम इसका expectations करेंगे तो यह पाई और यहां से करेंगे expectations आप SI square करेंगे, यह हमारा n sigma square आपका आपका जगा, तो अब यह जो हमारा part है और यह जो आपका part, यह दोनों आपस में किए आपका equal होजाए बाकि और इसमें से यह तो हमारा जब इसका expectations ऑपनेट करेंगे यह हमारा 0 आपका जाएगा ठीक और बाकि और इसमें से कोई ऐसा नहीं है कि जिसका expectations करें वो आपके इक्वल आपका आजाए तो इस case में हमारा जो आपका जो पॉस्ट का आपका बी आपसंस के आपके यह correct होगा यह questions आपका थोड़ा बहुत confusion based आपका लेकि आपका design किया गया है लेकिन है easy आपका इसको इस तरीके से क्या आपके solve किया जा सकता है ठीक ठीक तो यह हमारा आपका होगे अब जो हमारा जो next आपके जो questions आपके question number आपके जो 2 दिया गया यह भी आपका है तो आपका normal distribution बाकी और सारे जो as it आपके लेकिन इसमें क्या किया गया है वैसे हम लोग यह क्याता है कि एक साई आपको follow करता है normal distribution mean mu and variance आपका sigma इसका बट इसमें क्या करें each and every x i जो आपका यह एज़ीट आपका random sample from normal distribution mean theta and variance theta square आपका then sufficient star six for theta अब जब अगर हम यह कह कि अगर एक साई आपका normal distribution को follow करता है तो इसमें हमारा sufficient stratogram को निकालना होता है तो एक तो मारा क्या म्यूं आपका एज़ीट आपका क्या आपका यह noon आपका हो तो इस case में sigma square के लिए आपका जनली आपका x i square यह मारा क्या आपका sigma square के लिए sufficient होता है और मारा सिगमा स्कुइर के आपका अन्नुन होग्व इस गेस में मारा जो शमेशन साफ EKS X होता है वह आपका मियू के लिए क्या ता सूफिचेंट आपका होता है और अगर यह बहुत होर क्या आपका यह आन्नोन हो तो इसुंस क्या थो हक्षम साफ EKS X और यहां सम कह सकते हैं Summations आप X i square जो होता है यह एजिट क्या होते हैं Jointly sufficient आपके होते हैं तो अब यहां से आप यह decisions इसमें नहीं दे सकते हैं कि theta हमारा mean की बात करा है यह theta as it क्या आपके है इसके variance की बात करा है तो हम इस logic का concept का यूज करकर हम यह कह सकते हैं कि इसमें जो हमारा sufficient star six आपका होगा वह आपका summation साफ एक size और summation साफ एक size square यह एजिट ठीटा के लिए क्या होंगे Jointly sufficient star six होंगे आपके JSS Jointly sufficient star six आपके यह होंगे और इसको हम लोग solve कैसे NFT नीमें factorization theorem का यूज करके हम लोग क्या करेंगे अब इसमें अगर हम इसको detail में जाते तो फस्ट एजिट हम लोग क्या करते इसका यहां समक्राइब कि यहां से like root function आपका निकालते हैं उसका product आफ यह i from one to n f of x i and theta आपका होता और यहां समक्राइब तो हम यह इतना नौ जाके हम लोग डारेक्ट क्या कर सकते हैं इस concept कहल से भी क्या कर सकते हैं अब जो नेक्स्ट आप देखें इस आपने से बहुत लोग ऐसे होगा जो आप जनली इसको किस ने किसी ने आपका एक को किया होगा किसी ने बी को किया होगा लेकिन अगर हम आंसर की बात कर देखें इसका आपके क्या होगा पर यह डी आप यह करिक्ट आपको चलिए नेक्स्ट आथे question number 3 आपका दिया गया य इसमें जो हमारा जो कहा यह हमारे सब कुछ आपके value आपके as it आपके given random sample आपके given आपके drawn from the normal distribution mean आपका mu and variance आपका 1 दिया गया और sigma square अगर हमारा क्या आपका noon तो इस case में mu जो हमारा जो होता हूँ एकस बार के इककल होता है और यह कब आपका होता है when mu as it आपका minus infinity to infinity जब इस रिज में क्या करता आपका lie करता है तो हमारा क्या इसका sample mean as it क्या आपके MLE आपका यह अपको होता है कैसे हमनों निकालते हैं तो log like group function निकाल के हमनों क्या करता है सिंप्लियां से L of x bar theta और यह हमारा क्या product of i from 1 to n f of xi and theta और f of xi हमारा normal distribution को follow कर रहा है फिर हम इसको क्या करेंगा आपको log ले लेंगे और इसका मू करिस्पेक में इसको difference partial differentiate करके equal to zero करेंगे तो वहां से हमारी मू की आपकी value आपके निकल जाती है तो यहले तो एज़ेमारा यूजू अपका मेंटर्स है अब इसमें हमारा मली की समझता होगा यह हमारा आपका मायनस infinity to infinity बस इसमें आपका range क्या कर दिया कितना है तो उस case में अब हमारा MLE आपका क्या हो जाएगा तो first edit क्या कर इसका sample mean निकालेगे जब आप इसका sample mean निकालेगे तो इसका sum of x i अगर करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका यह 4.5 प्लस आपके यह 3.8 और यहां सकर देंगे आपके 2.5 अपका 5 और इसको कर देंगे तो यह मारा किता आपका हो जाएगा पर 5,3,8,9 आपका यह हो गया और अगर इसको add कर देंगे 4,2,6 और 7 तो 4,2,6 ऐसा तो 16 आ जाएगा इतना आपके यह 16 आपको जाएगा और number of observation कितने द टीन चाइगा इसको अगर 4 से आपके दिवाइड करने तो value हमारी क्या हो गया आपके यह 4 आगए अपने से बहुत लोग ऐसे होंगे कि यहां से जो x-bar की जो value हमारी क्या आपके प्लाइगा तो जब आपके यह 4 आगया होगा तो कुछ लोगों ऐसे कर देंगे इसका answer कि आ कर दिया गया है restricted आपका कर दिया गया है तो MLE always ज्त नहीं होगा तो आपका नहीं होगा कैसे इसका लेंगे तो अब इसका जो नियरेस्ट वैलू जो इस सेट में क्या करें आपका बिलॉंग करें कि आम लोग करेंगे निरेस्ट वैलू हम इसको सलेक्ट करें इसके अपना जो निरेस्ट वैलू है वह हमारा क्या आपका यह टू आपका एक प्रॉब्लम्स हमारे किजी भी में क्या पिए सौनवा पर यह हो जाते हैं तो इतना आप सभी को समझ में आ गया होगा अब चलिए हम नेक्स आते हैं कोस्ट नमबर 4 की बात करते हैं कोस्ट नमबर 4 भी एजिट हमारा कुछ उसी कॉंसेट पर बेस्ट आपके कोश्ट आपके यह डिजाइन किया गया है यहां से यह हमारे रैंडम सैंपल है इस केस में यहां से करते हैं अगर लाइक होगे हैं अगर अगर आपके यहां से क्या करते हैं यह हमारा एक्स जो अब्जर्बेशन है यहां से यहां से यहां से फिटा वो एक्स आपके यह लेस हो जाएगा तो थीटा के अगर हम इंट्रल बनाके तैयार करें तो थीटा हमारे क्या होगा विलॉंग करेगा यह अब इसमें हमारा MLE क्या हो जाएगा तो जो भी आपका जो PDF आपका दिया गया है इस PDF को हम लोग क्या करेंगे डिफ्रेंसियेट करेंगे तो यहां से जम इसको डी या फी एपस इसको हम लोग ठीटा क्रिस्पेक तो इसको डिफ्रेंसियेट करेंगे तो वो हमारा आएगा क्या आपका यहां से करम लोग करेंगे तो इस केस में हमारा क्या आपका यह आपक और एटू पार मानस ठीटा कराम डिफेट लिटू पार ठीटा इटमीस हमारा यह आपका यह एज इत आपके यह हो जाएगा अब चाहें हमीं सिरेंज का कोई भी कि आपके अब आपके काम करेंगा तो अब जो जो अपर वाला पोइंट करेंगा यह हमारे क्या अथ्योफ चैसरे q and ывать कृटि करेंग यह इस के लिए का खाल यह यह इसके ओनली का करेंगे शक्युक्त आपका काम करेंगा अब यह इसके इसके ठीटा कैप इसके लिए MLE का काम करेगा इस केस में जो हमारे जो random sample देगा इसमें से सबसे minimum value आपका क्या पर यह यहां सब कर यह 4 आपका हो जाएगा तो अब 4 आपका ही क्या इसका आपका MLE हो गया अब यहां सब को यह भी आपको ध्यान देना है देखीगा हमारा जो parameter सापका दियागा parameter क्या का जाए माइनस infinity to 3 आपका दियागा जबकि हमारा जो parameter सापका ठीटा क्या आपका greater than 0 पे पे इसका माराher यह इसका क्या मैंस पूह सोरी इसमें क्या माइनस बिलॉंग कर रहा है अगर आंदा यह लाइन की बात तो यह आपका 3 और माइनस इंफिनिटी तो 4 कहीं आपका यहां पर आपका जाएगा तो इसमें कहीं 4 आपका आही नहीं रहा है तो अब MLE क्या होगा यहां से MLE क्या होगा तो फिर अगेन हमारा यह में जो concept आपका होगा क्योंकि MLE आपका आपका क्या होता है जबकि इसके परविण यश स्पय्स आपके 3 होजाएगा और स्पर्फीड आपके 3 होति जागा तो अब इस case में थीटा के लिए यह फेया हो गाए कि आपका यह हो जाएगा तो अब यहीं से हमारा जो कि मैं ज़ो होता है वह किया परिएस प्रोपरिटेश का होल करता तो यहां से इन वेर्यास प्रोपरिटेश आपका यह कहता कि अगर कोई इसके लिए आपका MLE काम करेगा तो अब यहां समय सिंप्ली यह क्या सकते हैं यह हमारा एक्स्प्रेंशल पंक्शन आपका continuous यह आपका 11 आपका है तो इस केस में यहां से इसके लिए इसके लिए क्या होगा अब आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो आपका भी वाले को करेक्ट करके आगे होंगे तो वह आपका भी आपका यह करेक्ट आपका नहीं है तो थोड़ा सा आपका इस स्में ट्रीक आपका है कोशन अगर हम लोग यहां पर थिरी की बात करते हैं या कोशन नमबर आपका फोर की बात करते हैं यह से अज़िट आपका अपने यूजल कंडिशन बेस्ट आपका यह थीक इतना आप सभी को समझ में आ गया चलिए अब जो नेक्स हम लोग आते अब यह कोशन नमबर आपका जो 5 दिया गया यह जो एजी ड़ी अपका कोशन यह भी बहुत अच्छे सब्धियानी किया गया और यह पर प्रीवेशन पैंटर बेस्ट आपके यह कोशन आपका पिछले साल भी आपसे पूछा गया था ट्वंटी ट्वंटी टू में भी सब्सक्राइब यहां से खैक साथ में सोता है साथ में J रैक यहां त nov को आप सब्सक्राइब कर दो त्स्थीक्व ठीड़ और उसाथ में क्या पर यह प्र्टिक्वलर पिडामेृटर्स इंपास प्रियेड़कर एक किरेट करें और इसका एक्क्षेटियसंद्स लें और यह मारे माथ करा तो है क्या गामा फाई सिता काम अनattendया रहा है तो हम यहां से यह कह सकते हैं इसके लिए क्या होगा करिए इसको क्या कर सकते हैं अब यहां से नुट एकल टू समेशन ओंड नुट नुट करें तो यह आपका बाइनोमियन को फॉल्व करेगा और यह एन और यह ठीटा हो जाएगा अगर पैटन आपके यह काम करता है अगर हमारा ठीटा क्लिए कि आपका ती वाई एन है तो यहीं संब कर टीटा के लिए इसके लिए हमा सब्सक्राइब करेंगे तो इन दोनों का एडिशन कर देंगे तो वह मारा एका जगा थीटा और यह यहां सब अपकर ठीटा स्काइर के लिए आपका हो जाएगा जब किसको & फीटा स्काहर न यहां से अ जर्गे यह हो जाएंगे त थीटा कि इसको सिंप्लिफाइए तो आपका थीटा 1 प्रॉस ऑपको इसे के लिए आप से पूछा यह थी आपका टूटल नंबर आप और भाकिपों करें घैए तापके थीटा फैर सुल और यह जो जाएंगे तो यह जो पूशन का पैटन एक और तरीकिस आपको हो सकते हैं ठीटा और यह बागले कुछ बेसिक चीров 1966 आप सभी पेस्व बतादेना चाहरे आप में है जो भी experience as it up का UPSC ISS 2024 को target करके चलने तो उसके लिए हमारा संकल बैच आपका start आपको हुगा है और यह संकल बैच अभी आपका latest आपका 15 आफ यह July से आपका start आपको हुगा है आपके जो भी experience as it up का UPSC ISS 2024 54 को आप टार्गेट करके चलने तो आप लोग संकल बैच को आप जोइन कर सकते हैं और इसमें आपके जो आपके इसी के इनसाइड आपके आएंगे तो आप लोग वह भी आप उसको देख सकते हैं आप इस नमबर पर कॉल करके भी आप यहां से सारे डीटेल ले सकते हैं या आप विजिट करके भी सब कुछ आप वहां से डीटेल अप ले सकते हैं इसमें All of Stats के पेपर और उसके साथ साथ आपके जो मॉक टेस्ट कर सकते हैं या फूल लेंट टेस्ट भी इसमें क्या आपके अरेंज आपके किएगा इसके कोर्स स्टक्चर या फी स्टक्चर की बात कर से तो ओफिशल वेबसाइट पर विजिट करके आप वहां से देख स सकते हैं अभी 25% का आपका चला है तो आप इस डिसकांट का वेपीट भी आप कर ले सकते हैं तो चले हम लोग अपने नेक्स के इंसाइड मिलते हैं नेक्स लेक्चर के इंसाइड और नेक्स लेक्टेर वेबसा करेंगे जो हमारे जो सो तो यह जुसक्त आपका प्टास्ट यह शां। सबुंदें तो दिभल ओम मिला होगा टो चले हम आप्टस अइस इन्ट्रेस्टीन में टॉकिक को लेका मुलको डिस्कस करते हैं ठीक झाल झाल झाल